सो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Pyare Gamer और आज की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूं Poco F5 5G phone का। सो गाइस, इसमें जो processor सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जो लगा हुआ है, एक new processor Snapdragon 7 plus Gen 2, और ये वर्ल्ड का फर्स्ट फ़ोन है जिसमें ये न्यू processor लगा हुआ है। सो गाइस, फ़ोन बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है और अनबॉक्सिंग और हम इसमें करने वाले हैं gaming test करेंगे, कैमरा टेस्ट, फ़ोन के सभी फीचर्स के बारे में बताऊंगा, डिस्प्ले, साउंड, सभी कुछ, सभी डिटेल में बात करेंगे। सो सबसे पहले हमने इस बॉक्स को अनबॉक्स करना है। सबसे पहले ब्लैक बॉक्स है, उसके अंदर एक पीला कलर का बॉक्स है। सो सबसे पहले यहाँ पर हमें देखने के लिए मिलता है सिम इंजेक्टर टूल, उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन है और यहाँ पर भाई डॉक्यूमेंटेशन इतना कम कैसे, और यहाँ पर है एक सिलिकॉन का वाइट कवर। फ़ोन में हम लगा कर देखेंगे कि किस प्रकार का दिख रहा है बैक कवर लगाने के बाद भी। अब आती है फ़ोन की बारी, लेकिन हम इस फ़ोन को अभी रैप से बाहर नहीं निकालेंगे, इसको हम साइड पे रख देते हैं। बॉक्स के अंदर और भी कुछ है, charging cable, USB type C to type A, और बॉक्स के अंदर 67 वाट का एक फास्ट चार्जर। सो इस फ़ोन में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और 67 वाट का फास्ट चार्जर है, तो जल्दी चार्ज होगा और लेट बैटरी उतरेगी, मतलब कि बहुत देर तक आप गेमिंग कर सकते हो। सो यहाँ पर अभी फ़ोन है, फ़ोन को रैप से बाहर निकालते हैं। ओ गाइस, ये जो अनबॉक्सिंग की जो फीलिंग होती है ना, वो सच में एक नेक्स्ट लेवल होती है। और इस फ़ोन में सबसे ज़्यादा मुझे इंटरेस्टिंग बात ये लगी, इसका बैक में स्नो मतलब कि बर्फ़ वाला कुछ एनिमेशन है। सो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है ये। बैक साइड के ये स्टिकर को हम रिमूव करते हैं फ़ोन से, और भी ज़्यादा ग्लॉसी लुक निखर के आएगा फ़ोन का। तो अब बात करते हैं इसके पोर्ट्स एंड बटन्स की। तो ऊपर का साइड में एक हेडफोन जैक है, सिंगल स्पीकर, माइक्रोफोन है और आईआर ब्लास्टर भी है। और फ़ोन के राइट साइड में वॉल्यूम रॉकर्स प्लस यहाँ पर है एक पावर बटन के साथ साथ फिंगरप्रिंट सेंसर, जो कि अच्छी तरीके से यहाँ पर काम करता है। फ़ोन के नीचे साइड में single speaker, charging port, microphone और है सिम ट्रे ग्रिल। तो सिम ट्रे को निकालते हैं, देखते हैं इसमें कितना सिम को एडजस्ट करने का यहाँ पर सिस्टम है। कि दो सिम लग जाएगा इसमें। और फ़ोन के लेफ़्ट साइड में कुछ नहीं है और बहुत ही प्यारा लुक है इस फ़ोन का। पूरा स्नो वाली मतलब कि बर्फ़ वाली फील आती है, जैसे कि कोई रिफ्लेक्शन आता है फ़ोन के बैक साइड में, तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत ही ग्लॉसी लुक देता है। इसमें फिंगरप्रिंट को मैंने एक्सेस किया है। सो यहाँ पर जो फिंगरप्रिंट है काफ़ी अच्छी तरीके से काम कर रहा है।
और फेस अनलॉक भी मैंने किया हूँ इसमें। ओके, ओह, यहाँ पर शानदार क्वालिटी। फ़ोन में बैक कवर को अप्लाई करके देखते हैं किस प्रकार की फील देता है, उसी प्रकार की फील देता है ये नहीं। सो ट्रांसपेरेंट है तो जितना भी कुछ देखने के लिए मिलेगा वो अच्छा खासा यहाँ पर नज़ारा है। सो फ़ोन के अबाउट में ले जाता हूँ आपको। सो यहाँ पर MIUI वर्जन 14 का है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो। ऑल डिटेल में चले जाते हैं तो बारह जी बी रैम है और इसमें जो processor लगा हुआ है, सी पी यू लगा हुआ है Qualcomm Snapdragon seven plus gen two, और ये एक न्यू processor है, मतलब कि जो एट जेन वन है ना उसके ही जैसा सेम processor, मतलब सेम ही है बट यहाँ पर नाम थोड़ा सा अलग है। और इसमें एंड्रॉयड वर्जन 14 का तो है ही है, और मेरे पास वेरिएंट बारह जी बी रैम दो सौ छप्पन जी बी इंटरनल स्टोरेज के साथ है, तो काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज है, इसलिए इसमें अलग से मेमोरी कार्ड आप लगा नहीं सकते, ठीक है। फ़ोन की डिस्प्ले की बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो बिग डिस्प्ले है, ऊपर नीचे और लेफ़्ट राइट में आप देख सकते हो जो स्क्रीन है, डिस्प्ले है, चारों तरफ से एक सी है। तो यहाँ पर जो डिस्प्ले है वो बड़ी मिल जाती है। रिफ्रेश रेट स्टैंडर्ड और हाई में यहाँ पर सिक्सटी हर्ट्स और 120 हर्ट्स का रिफ्रेश रेट दोनों है। यदि इसमें डिफ़ॉल्ट कर देते हैं तो कुछ जगह सिक्सटी और कुछ जगह 120 मिलता है, लेकिन इसको सेट कर देंगे 120 में तो आपको जितना भी प्लेस है सारा में इसमें 120 हर्ट्स मिलेगा और 120 हर्ट्स का डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। सो यूट्यूब में मैं वीडियो क्वालिटी को मैं हाई करता हूँ, ठीक है। सो इसमें लगा हुआ है 6.67 इंच का full H D plus AMOLED display play है, 120 हर्ट्स का रिफ्रेश रेट है। सो इसकी जो डिस्प्ले है काफ़ी ज़्यादा अच्छी, जैसे कि आप देख सकते हो ये इमेज। अब मैं वीडियो प्ले करता हूँ, आप डिस्प्ले का अंदाज़ा लगाइए कैसा है। ओह, जितनी अच्छी डिस्प्ले यहाँ पर मैंने सोचा था उससे भी अच्छी है, और देख सकते हो इतनी ज़्यादा डिटेलिंग है, ठीक है। और कलर बिल्कुल भी आपको मस्त मल्टीमीडिया में, और जो वीडियो देखोगे, गेमिंग करोगे, सब में अलग ही एक्सपीरियंस आएगा। बिग डिस्प्ले है तो मज़ा तो ज़रूर आने वाला है इस फ़ोन में। सो साउंड की बात करते हैं, इसमें गाइस डुअल stereo speaker है फ़ोन के ऊपर के साइड में और फ़ोन के नीचे साइड में, ठीक है। और ऐसा नहीं इसमें डॉल्बी एटमॉस है, ठीक है। सो मैं यहाँ पर जैसे ही करता हूँ डॉल्बी एटमॉस यहाँ पर ऑन है, इसको ऑफ करके एक बार प्ले करता हूँ। अब यहाँ पर मैं डॉल्बी एटमॉस को ऑन करता हूँ और अब प्ले करता हूँ।
गाइस जो फ़र्क है ना वो सच में अलग है। जैसे यहाँ पर डॉल्बी एटमॉस को मैं ऑन करता हूँ तो बहुत ही अच्छी साउंड आती है और थोड़ा बेस और थोड़ी क्रंची साउंड आती है, जिससे जो साउंड इफेक्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। जैसे कोई वीडियो देखोगे या कोई गाना सुनोगे तो नेक्स्ट लेवल का इसमें एक्सपीरियंस मिलने वाला है, ठीक है। डुअल stereo speaker काफ़ी लाउड है तो मज़े तो ज़रूर आने वाले हैं। सो, अब हम इस फ़ोन के कैमरा की बात करते हैं। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो बैक साइड में 64 मेगापिक्सल का एक MAIN CAMERA है, उसके बाद है 8 मेगापिक्सल का और उसके बाद है 2 मेगापिक्सल का एक फ्लैश लाइट है और फ्रंट के साइड में यहाँ पर 16 मेगापिक्सल का SELFIE CAMERA देखने के लिए मिलेगा। सो, हम इनको ट्राई करने वाले हैं। एक मैं सेल्फी लेता हूँ। सो सेल्फी की क्वालिटी यहाँ पर आप देख सकते हो, मुझे उतनी खास क्वालिटी नहीं आ रही है सेल्फी में, मतलब कि उतने भी ज़्यादा डिटेल नहीं है, पर ठीक ही ठाक है, एवरेज अपन बोल सकते हैं इसको। सो ये बैक साइड का कैमरे का फ़ोटो है। थोड़ा सा ना इसमें आ, मतलब जो कलर है थोड़ा सा ब्राइट कर दिया है और कुछ कुछ जगह कुछ ज़्यादा ही ब्राइट कर दिया है, यहाँ से आप देख सकते हो। अब यहाँ पर 64 मेगापिक्सल के मैन कैमरे से फ़ोटो लेकर देखते हैं कि कितनी अच्छी फ़ोटो आती है। सो यहाँ पर 64 मेगापिक्सल के कैमरे से फ़ोटो लिए है और भाई डिटेल काफ़ी ज़्यादा शानदार है, जैसे कि आप देख सकते हो 64 मेगापिक्सल के कैमरे से काफ़ी अच्छी फ़ोटो निकल के आई है बैक साइड में। यहाँ पर वीडियो रेजोल्यूशन की बात करूँ तो बैक साइड में आप देख सकते हो seven twenty P, ten eighty P, ten eighty P में थर्टी एफ पी एस और सिक्सटी एफ पी एस है टेन एट्टी पी में, और सेवन ट्वेंटी पी में थर्टी एफ पी एस है और जो फोर के है उसमें थर्टी एफ पी एस का सपोर्ट है। रेजोल्यूशन में वीडियो क्वालिटी में सेवन ट्वेंटी पी और टेन एट्टी पी में थर्टी एफ पी एस और थर्टी एफ पी एस है और यहाँ पर टेन एट्टी पी में है सिक्सटी एफ पी एस। सो इसमें जो क्वालिटी है वो अच्छी खासी आने वाली है। फ़ोटो से थोड़ी अच्छी दिख रही है मुझे, मतलब कि जो सेल्फी मैंने लिया था उससे थोड़ा सा अच्छा मुझे लगा है यहाँ पर वीडियो की क्वालिटी में। और बैक साइड में ten eighty P sixty F P S में जो हम वीडियो रिकॉर्ड करते हैं वो भी अच्छी खासी यहाँ पर वीडियो रिकॉर्ड करती है। तो ये भी अच्छा है, इसका कैमरा उतना भी ज़्यादा ख़राब नहीं है और उतना भी ज़्यादा अच्छा नहीं है कि बहुत ही अच्छी फ़ोटोज़ या वीडियोज़ आती होगी। एवरेज हम बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी खासी इसमें वीडियो रिकॉर्डिंग भी यहाँ पर हम कर सकते हैं।
अब बारी आती है बहुत सारे बंदे जिसका वेट कर रहा है gaming test की, तो मैं काफ़ी सारे गेम को इसमें इंस्टॉल किया हूँ।
मैंने क्या किया है कि जितने भी गेम है सबको डाउनलोड कर लिया है। अब यहाँ पर आती है गेमिंग की बारी। सो यहाँ पर gaming test करने के लिए सबसे पहले हम फ्री फायर मैक्स को ओपन करेंगे। उसके बाद कॉल ऑफ ड्यूटी है, पबजी भी है और फोर्टनाइट भी मैंने डाउनलोड किया है और आसफाल्ट नाइट्रो है। सबको, सबकी गेम को हम ट्राई करेंगे, देखते हैं इसमें ग्राफिक्स हाईएस्ट सेटिंग में कैसा परफॉर्म करता है। इसमें जो processor बहुत ही ज़्यादा खतरनाक लगा है, Snapdragon seven plus gen two four N M technology के ऊपर बेस्ड है, फ्लैगशिप processor है, फाइव जी processor है। जब तक हम gaming test नहीं करेंगे और जब तक हम हाई हाई ग्राफिक्स में गेमिंग नहीं करेंगे जब तक पता नहीं चलेगा कि फ़ोन में जो processor लगा हुआ है और जो मेरे पास ये वेरिएंट है बारह जी बी रैम वाला है तो कितना ही अच्छा परफॉर्म करता है वो देखते हैं गाइस। सो यहाँ पर चलो सबसे पहले हम फ्री फायर मैक्स से स्टार्ट करते हैं और जो मैं ग्राफिक को सेट करने वाला हूँ, हमेशा से ही मैं जितने भी फ़ोन लेके आता हूँ सबको मैं हाईएस्ट सेटिंग में यहाँ पर रख के खेलता हूँ। तो डिस्प्ले में आप देख सकते हो जितनी भी सेटिंग है वो हाईएस्ट सेटिंग में है। गेमिंग करके देखेंगे इसके बाद सबसे ज़्यादा खतरनाक और हैवी जो गेम रहेगा वो कॉल ऑफ ड्यूटी रहेगा और उसमें पूरा एक्सपेंसिव पैक मैंने डाउनलोड कर लिया है। मतलब कि लैग होने की संभावना हंड्रेड परसेंट है यदि कोई भी नॉर्मल फ़ोन में खेलेंगे, लेकिन यदि ये फ़ोन में लैग नहीं हुआ तो समझ लो कि भाई साहब फ़ोन बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। तो चलो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के।
सो, इस फ़ोन में जो गेम टर्बो है बूस्ट करेंगे, परफॉर्म और भी ज़्यादा खतरनाक होगा। और इस फ़ोन में मल्टीटास्किंग भी कर सकते हैं, एक फ़ोन में हम दो गेम भी चला सकते हैं। सो, आ चुके हैं हम फ्री फायर मैक्स के अंदर और हाई ग्राफिक्स में अभी मैं गेमिंग कर रहा हूँ। सो वन टैप इजी पड़ेंगे। अभी यहाँ पर कॉल ऑफ ड्यूटी सबसे जो धांसू गेम है और जो भारी गेम है उसको हम ट्राई करने वाले हैं। देखो फ्री फायर ऐसा है कि नॉर्मल चल जाता है, नॉर्मल फ़ोन में भी अच्छा खासा परफॉर्म करता है, लेकिन जो कॉल ऑफ ड्यूटी है भारी गेम है, तो यहाँ पर कॉल ऑफ ड्यूटी में क्या ही स्मूथनेस है भाई, मज़ा आ गया। उसके बाद हमने ट्राई किए यहाँ पर जो सबसे तेज मतलब तेज़ी वाला जो गेम है वो असफाल्ट नाइट्रो है। सो मैंने भी उसमें एक्सपीरियंस किया, काफ़ी तगड़ा एक्सपीरियंस आया मुझे, मज़े आ गए उसमें गेमिंग करने में। उसके बाद मैंने यहाँ पर कॉल ऑफ ड्यूटी से हट के यहाँ पर पबजी मैंने किया। देखो पबजी में जितनी भी हाई ग्राफिक्स होती है अल्ट्रा में करके चलाया है, और जब मैं 90 एफ पी एस में शिफ्ट कर रहा था तो लाइट वर्जन में हो जा रहा था, मतलब जो ग्राफिक्स है वो ठीक है। फ्रेम रेट 90 हर्ट्ज़ में इसमें सपोर्ट है, तो ये अच्छी बात है। और ग्राफिक्स करें दोनों में अच्छी खासी अल्ट्रा में, तो अल्ट्रा में हो जा रहा है, मतलब भाई साहब स्मूथ गेम प्ले चल रहा है। जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था वैसे ही ये फ़ोन परफॉर्म कर रहा है और परफॉर्म करना भी चाहिए। स्क्रीन रिकॉर्डिंग इसमें 60 एफ पी एस का सपोर्ट नहीं है, ये मुझे थोड़ा सा कम लगा। 30 एफ पी एस का बस सपोर्ट है और जो क्वालिटी है वो अच्छी खासी स्क्रीन रिकॉर्डिंग की भी है, मज़े आ जाते हैं।
सो गाइस यहाँ पर जो Poco F5 5G phone है उसके सभी फीचर्स के बारे में मैंने बताया है। हमने काफ़ी सारे इसमें गेम टेस्ट किए हैं और ग्राफिक्स टेस्ट किए हैं और गाइस कैमरा, फ़ोन के परफॉर्मेंस और डिज़ाइन, फ़ोन के कैमरे के बारे में और काफ़ी सारे फीचर्स के बारे में मैंने आपको बताया। फ़ोन पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आई होगी तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाला बेल आइकन पर सेट कर डालना, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग अनबॉक्सिंग और गाइस फ़ोन के सभी फीचर्स के बारे में मैं बताते रहता हूँ, फ़ोन के रिव्यू और कंपैरिजन और बहुत कुछ अपने चैनल में लेके आता हूँ नया। तो यार लाइक शेयर सब्सक्राइब। आज के लिए बस इतना ही। Thank for watching, support love my family. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंटरेस्टिंग वीडियो में, बने रहिएगा मेरे चैनल के साथ। Bye bye.